हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो हम लोग कर रहे हैं घटना चक्र, जिसमें कि हम लोग पढ़ रहे हैं भारतीय इतिहास। तो आज है लेक्चर दस, जो कि और इसके पहले लेक्चर एक से लेकर नौ तक करा दिया गया है। तो उसमें हम लोग प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत में इसमें हम लोग कर रहे हैं। तो मीडियम हिस्ट्री में हम लोग पढ़ रहे हैं और यूपीएससी, पीसीएस और सारे स्टेट पीसीएस और आरओ एआरओ के एग्जाम देना अगर चाहते हैं तो घटना चक्र पढ़ना जरूरी होता है बहुत, क्योंकि इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के एनालिसिस होते हैं और कौन से पैटर्न पे क्वेश्चन आते हैं वो समझ में आते हैं। ठीक है, तो ये 1990 से लेकर 2023 तक के सारे क्वेश्चन इसमें शामिल किए गए हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोग यहाँ से ख़त्म हुआ था, तो हम लोग यहीं से शुरू करते हैं दिल्ली सल्तनत और विभेद। दिल्ली सल्तनत में मतलब और मिसलेनियस कुछ क्वेश्चन है। तो जैसे कि भारत में पोलो का खेल प्रचलन तुर्कों ने किया था। ज्ञातव्य है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने पोलो चौगान की शौकीन थे। ऐसी खेल के दौरान घोड़ों से गिरकर बारह सौ दस ईस्वी में इसकी मृत्यु हुई थी। ठीक है, तो ये दिल्ली सल्तनत वाला भी पूरा हो चुका था। इसके बाद वाला चैप्टर है। आगे इसके बाद वाले चैप्टर का नाम है उत्तर भारत एवं दक्कन के प्रांतीय राजवंश। तो इसको देखते हैं हम लोग। जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगल फिरोज तुगलक ने अपने चचेरे भाई जौना खां मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में की थी। सुल्तान महमूद शाह द्वितीय के शासनकाल तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में जौनपुर एक स्वतंत्र राज्य बना। इसका संस्थापक मलिक सरवर था, जिसने स्वतंत्र सरकी राज्य की स्थापना की। मलिक सरवर मुहम्मद शाह द्वितीय का दास था। सुल्तान ने उसे मलिक उस सरक पूर्व का स्वामी तथा ख्वाजा ख्वाजा ए जहाँ की उपाधि प्रदान की थी। सरकी शासकों ने लगभग पचासी वर्षों तक जौनपुर की स्वतंत्रता को स्थापित रखा, किंतु चौदह सौ उन्यासी ईस्वी में बहलोल लोदी ने इसके अंतिम शासक हुसैन शाह सरकी को पराजित कर जौनपुर को पुनः दिल्ली सल्तनत का अंग बना लिया। इब्राहिम शाह सरकी इब्राहिम शाह सरकी 1402 से 1440 ईस्वी गजेटियर ऑफ इंडिया के अनुसार 1401 ईस्वी, जबकि जौनपुर डिस्ट्रिक्ट गजेटियर के अनुसार 1402 ईस्वी जौनपुर के सरकी वंश का सबसे महान शासक था। उसके शासनकाल में एक नवीन प्रकार की शैली, जिसे सरकी शैली कहते हैं, का उदय हुआ। उसके समय में जौनपुर की सांस्कृतिक ख्याति चारों तरफ फैल गई और जौनपुर सिराज ए हिंद नाम से विख्यात हो गया। विद्यापति ने कीर्तिलता काव्य में जौनपुर और इब्राहिम शाह का सुंदर वर्णन किया है। चौदह सौ बीस ईस्वी में अली शाह का भाई शाही खां जौन जैन उल आबेदीन के नाम से कश्मीर के सिंहासन पर बैठा। वह कश्मीर का सबसे महान शासक हुआ। उसकी धार्मिक उदारता के कारण उसकी तुलना मुगल बादशाह अकबर से की जाती है। उसने जजिया कर हटा दिया तथा गो हत्या को निषिद्ध कर दिया। उसने महाभारत और राज राजतरंगिणी का फारसी भाषा में अनुवाद कराया। वुलर झील में जैना लंका का नामक द्वीप का निर्माण जैन उल आबेदीन ने ही करवाया था। जैन उल आबेदीन 1420 से 1470 ईस्वी को धार्मिक सहिष्णुता तथा अच्छे कार्यों के कारण कश्मीर का अकबर कहा जाता है। तो अब हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या यहाँ पर एक है, जौनपुर नगर निम्नांकित में स्मृति से स्थापित किया गया था, तो यह किया गया था मोहम्मद बिन तुगलक। देखिए हम लोग आगे इसको एम बी टी के नाम से भी जानेंगे, ठीक है। एम बी टी यानी एम से मोहम्मद, बिन से बी, बी से बिन और टी से टी से Tughlaq, okay, M B T. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस यहाँ पर इसको एक्सप्रेशन देख सकते हैं कि जौनपुर की स्थापना फिरोज तुगलक ने अपने चचेरे भाई जौना खां मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में की थी। सुल्तान महमूद शाह द्वितीय के शासनकाल उन्नीस सौ तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य बना। इसका संस्थापक मलिक सरोवर था, जिसने स्वतंत्र सरकी राज्य की स्थापना की। मलिक सरवर महमूद शाह द्वितीय का दास था। सुल्तान ने उसे मलिक उस सरक पूर्व का स्वामी तथा ख्वाजा ए जहाँ की उपाधि प्रदान की। दूसरा क्वेश्चन है, जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो इसने फिरोज शाह तुगलक ने की थी। सरकी सुल्तानों के शासनकाल में निम्न स्थानों में से किस पूर्व का फिराज सिराज कहा जाता था? तो यह कहा जाता था जौनपुर। इब्राहिम, इस पर देखिए इसका, इब्राहिम शाह सरकी जौनपुर के सरकी वंश का सबसे महान शासक था। वह विद्या और कला का प्रेमी था। उसके शासनकाल में एक नवीन प्रकार की शैली, जिसे सरकी शैली कहते हैं, का उदय हुआ। इस शैली में साधारण प्रकार की मीनारें हटा दी गईं और उनमें हिंदू प्रवाह का चिन्ह झलकने लगे। उसके समय में जौनपुर की सांस्कृतिक ख्याति चारों तरफ फैल गई और जौनपुर सिराज हिंद पूर्व का सिराज नाम से विख्यात हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर है, जिन स्थानों में किसे भारत का सिराज कहा जाता है? तो जौनपुर को। जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो ये था हुसैन शाह। और क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कश्मीर का शासक जो कश्मीर का अकबर के नाम से जाना जाता था, कश्मीर का शासक जो अकबर के नाम से जाना जाता था उसको कहा जाता है जैनुल यानी जैन उल आबेदीन, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से किस शासक ने सर्वप्रथम जजिया कर समाप्त किया था? तो ये किया था जैनुल उल आबेदीन ने ही किया था। और क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, जैन उल आबेदीन द्वारा पूरी की गई कश्मीर की जामा मस्जिद की प्रभावकारी विशेषता में शामिल है बुर्ज, बौद्ध पगोडाओं से समानता, फारसी शैली। तो ऑप्शन बी हो जाएगा, तीनों कथन सही है। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान कुंभा के दरबार में नहीं था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुनि जिन विजय सूरी। जैन विद्वान मुनि जिन विजय सूरी राणा कुंभा के दरबार से संबंधित नहीं थे, जबकि मुनि सुंदर सूरी नाथ नाथा तथा टिल्ला भट्ट कुंभा के दरबार से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर दस है, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं बताना है? तो यहाँ पे शासक है, यहाँ पे राज्य है, तो राणा हमीर ये हो जाएगा मेवाड़, राणा चुंडा तो ये हो जाएगा मारवाड़, और मालिक राजा फारूकी तो ये हो जाएगा खानदेश, मालिक सरोवर ख्वाजा शाह तो ये मालवा नहीं है, ठीक है। तो कौन सा है इसको देखते हैं एक्सप्लेनेशन में। जौनपुर सल्तनत उत्तर भारत में तेरह सौ चौरानवे एवं चौदह सौ उन्यासी ईस्वी के मध्य एक स्वतंत्र इस्लामिक राज्य था। इस सल्तनत पर सरकी राजवंश का शासन था। इसकी स्थापना तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में ख्वाजा जहां मलिक सरवर द्वारा की गई थी।
तो ये राजवंश था सल्तनत पर सरकी शासन, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मध्यकालीन भारतीय राज्य और वर्तमान क्षेत्र, इसको मिलाना है। तो चंपक, तो चंपक मध्य भारत में था, दुर्र जम्मू और कुलुत मालाबार। तो कौन सा कथन सही है? तो केवल दो सही है और बाकी ये दोनों गलत है। मध्यकालीन भारतीय राज्यों में चंपक यानी चंबा तथा कुलुत कुल्लू का संबंध हिमाचल प्रदेश से है। दुर्गर जम्मू एवं कश्मीर में स्थित था। चंपक, दुर्गर और कुलुत राजपूतों से संबंधित है। इन तीनों राज्यों का उदय त्रिपक्षीय संघर्ष में शामिल राज्यों यानी पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट के पतन के परिणाम स्वरूप हुआ था। बहमनी राज्य की स्थापना की थी तो यह किया था अलाउद्दीन हसन ने, अलाउद्दीन खिलजी नहीं, अलाउद्दीन हसन, ठीक है। दक्कन के अमीर अमीरान ए सादाह के विद्रोह के परिणाम स्वरूप मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई। जफर खां हसन गंगू तेरह सौ सैंतालीस से तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी नामक एक सरदार अलाउद्दीन हसन बहमन शाह की उपाधि धारण करके तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में सिंहासन रूढ़ हुआ और बहमनी साम्राज्य की नींव डाली। उसने गुलबर्गा को अपने नव संस्थापित साम्राज्य की राजधानी बनाया तथा उसका नाम अहसानाबाद रखा। अपने साम्राज्य के शासनकाल के काल के लिए उसने इसे चार तरफों अथवा प्रांतों में विभाजित किया। गिलबुर्गा के गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर प्रत्येक प्रांत एक शासक के अधीन था। गुलबर्गा का प्रांत सबसे महत्वपूर्ण था, इसमें बीजापुर भी सम्मिलित था। दक्षिण के हिंदू शासकों को उसने अपने अधीन किया तथा अपने अनुयायियों को पद और जागीर प्रदान करने की नई प्रथा प्रारंभ की। उसने हिंदुओं से जजिया न लेने का आदेश दिया। क्वेश्चन नंबर तेरह आता है, बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था? तो यह है अलाउद्दीन हसन। चौदह नंबर क्वेश्चन है, बहमनी राज्य की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो अभी पढ़ा तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो यह है Gulbarga, option B. Question number सोलह है, दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक निम्न में से कौन था? तो यह है हसन गंगू। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, बहमनी राज्य स्थापित हुआ था तो यह हुआ था चौदहवीं सदी ईस्वी में, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, मिलान वाला क्वेश्चन ये है, तो इसको मिलान करते हैं। आल आदिल शाही, तो आदिल शाही आपका हो जाएगा अहमदनगर बीजापुर, तो ये हो जाएगा बीजापुर से। कुतुब शाही, तो कुतुब शाही था ये गोलकुंडा, ती, तीन नंबर पे गोलकुंडा है। निजाम शाही, निजाम शाही आपका अहमद अहमदनगर था, तो ये अहमदनगर हो जाएगा। और सरकी शाही हो जाएगा जौनपुर। तो इस प्रकार हो जाएगा आपका दो तीन एक और चार, दो तीन एक चार किसमें है? ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित मुस्लिम शासकों में किस एक को उसकी धर्मनिरपेक्षता यानी सेकुलरिज्म में आस्था के कारण उसकी मुस्लिम प्रजा जगत गुरु कहकर पुकारती थी? तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा इब्राहिम आदिल शाह।
क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन किताब ए नवरस नामक पुस्तक का लेखक था? तो ऑप्शन ए हो जाएगा इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, अहमदनगर के निजाम शाही वंश का अंत कैसे हुआ? तो यह हुआ था अहमद, ऑप्शन ए हो जाएगा अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिलाकर हुसैन शाह को आजीवन कारावास कर दिया गया। ये देखिए I S pre दो हज़ार चौदह चार का क्वेश्चन है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, ठीक है। तो शाहजहां के शासनकाल के दौरान सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में महावत खां के नेतृत्व में अहमदनगर पर आक्रमण किया गया। उसने दौलताबाद के दुर्ग को जीतने के लिए अहमदनगर के वजीर फतेह खां को अपनी ओर मिला लिया। चार महीने की घेराबंदी के पश्चात दौलताबाद के दुर्ग को जीत लिया। सुल्तान हुसैन निजाम शाह द्वितीय को बंदी बनाकर ग्वालियर के किले में भेज दिया गया तथा अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। वह युग में जो सही सुमेलित इसमें नहीं बताना है, जो गलत होगा। तो बहादुर शाह ये मालवा है, कुतुब शाह ये गोलकुंडा है, सुल्तान मुजफ्फर शाह गुजरात है और यूसुफ आदिल शाह अहमदनगर नहीं है। तो कहाँ पर है इसका इस पर हमने देखते हैं। तो फिर युगों में से सही सुमेलित डी नहीं है। यूसुफ आदिल शाह बीजापुर का शासक था, न कि अहमदनगर, तो वो बीजापुर है, ठीक है। गोलकुंडा को वर्तमान में क्या कहा जाता है? तो कहा जाता है हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? तो ये है काकती देवगिरी होयसल। होयसल आपका दार समुद्र है, यादव वारंगल से है, पांडे मदुरा से नहीं है। तो बी और डी दोनों सही है। बी और पांडे है मदुरा और यादव वारंगल नहीं है। तो होयसल वंश की राजधानी द्वार समुद्र थी और जबकि काकती वंश की राजधानी वारंगल था। यादव वंश की राजधानी देवगिरी में थी, ठीक है। वारंगल में कंफ्यूजन हुआ था, दे, देवगिरी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार ऑप्शन बी और डी दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? तो यह थी होयसल की। फिर यहाँ पे मिलान करने वाला क्वेश्चन है, वही राजधानी वाला ही क्वेश्चन है। तो चलिए इसको मिलाते हैं। पल्लव हो जाएगा कांची और पांडव पांडे हो जाएगा मदुरा। और तीन नंबर फिर से इसको देखते हैं, ठीक है। पल्लव हो जाएगा कांची, पांडव हो जाएगा मदुरा और यादव हो जाएगा देवगिरी और काकती हो जाएगा वारंगल। दो तीन चार एक, देखते हैं ऑप्शन में। तो ऑप्शन बी हो जाएगा दो तीन चार एक सही है। देखिए पल्लव कांची है, पांडे हो जाएगा मदुरा और यादव हो जाएगा देवगिरी, काकती हो जाएगा वारंगल। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश महिला शासक रुद्रमा देवी से संबंधित है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा काकतीय। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, होयसल स्मारक यानी होयसल स्मारक मोमेंट पाए जाते हैं, तो ये, ये पाए जाते हैं हलेबीडू और बेलूर में, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, होयसलों की प्राचीन राजधानी द्वार समुद्र का वर्तमान नाम है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा हलेबीडू। क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित में से किस स्मारक में वह गुंबद है जो संसार के विशालतम गुंबदों में से एक है? तो ऑप्शन डी है गोल गुंबद बीजापुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरी महल किसने बनवाया था? तो यह बनवाया था आपका मान सिंह ने, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो गुजरी महल मा, राजा मान सिंह तोमर ने चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ सोलह ईस्वी के मध्य बनवाया था। स्थापत्य के क्षेत्र में यह एक अद्भुत नमूना है। राजा मान सिंह एक महान विजेता भी था। नेक्स्ट है, कौन से युग में सही सुमेलित नहीं है? तो अदीना मस्जिद मांडू, ये गलत है। आ, बाकी लाल दरवाज़ा मस्जिद जौनपुर में है, दाखिल दरवाज़ा गौड़ और तीन दरवाज़ा अहमद अहमदाबाद। तो पश्चिम बंगाल के पांडुआ स्थित अदीना मस्जिद जामी मस्जिद एक प्रसिद्ध भग्नावशेष है, जिसे तेरह सौ चौंसठ से तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी के मध्य में बंगाल के शासक सिकंदराबाद तेरह सौ अट्ठावन से नब्बे ईस्वी के शासनकाल में निर्मित किया गया था। इस मस्जिद में सिकंदरा शाह की कब्र है। इस मस्जिद में हिंदू वास्तुकला का प्रभाव स्पष्टतः दृष्टिगोचर होता है, क्योंकि इसके कई भाग पुराने हिंदू मंदिरों एवं महलों के अवशेष हैं। अन्य युग में सही सुमेलित हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के पोलीगार कौन थे? तो यह थे क्षेत्रीय प्रशासनिक और सैन्य नियंत्रक। पोलीगार एक सामंतवादी उपाधि थी जो दक्षिण भारत के नायक शासकों द्वारा सोलहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान नियुक्त किए गए क्षेत्रीय प्रशासकीय और सैन्य नियंत्रकों के एक वर्ग को प्रदान की गई थी। तो इस प्रकार ये समाप्त हुए। और नेक्स्ट है भक्ति और सूफी आंदोलन, ठीक है। तो चलिए इसी वीडियो में हम लोग भक्ति सूफी आंदोलन को भी कवर करेंगे। भक्ति आंदोलन का उदय सर्वप्रथम द्रविड़ देश में हुआ तथा वहाँ से उसका प्रचार उत्तर प्रदेश उत्तर भारत में किया। <coughs> भागवत पुराण में कहा गया है कि भक्ति द्रविड़ देश में जन्मी, कर्नाटक में विकसित हुई तथा कुछ काल तक महाराष्ट्र में रहने के बाद गुजरात में पहुंचकर कर दृढ़ हो गई। भक्ति आंदोलन का सूफी सूत्रपात दक्षिण भारत में आठवीं सदी में महान दार्शनिक आदि शंकराचार्य के उदय के साथ हुआ था, जिन्होंने विशुद्ध अद्वैतवाद का प्रचार किया। भक्ति आंदोलन का को दक्षिण के वैष्णव अलवार आलवार संतों और शैव नयनार संतों ने प्रसारित किया था। भक्ति आंदोलन का पुनर्जन्म पंद्रहवीं सोलहवीं सदी ईस्वी में हुआ, जब इसके नेतृत्व की बागडोर कबीर, नानक, तुलसी, सूर एवं मीराबाई ने संभाली। मध्यकालीन भारत में सूफियों के उद्भव से समाज में समरसता फैलाने में मदद मिली। ये सूफी ध्यान साधना और कठोर श्वास नियमन जैसी यौगिक क्रियाओं को किया करते थे। वे एकांत में कठोर यौगिक व्यायाम करते थे तथा समाज में एकता और सौहार्द फैलाने तथा श्रोताओं में आध्यात्मिक हर्षोन्माद उत्पन्न करने के लिए गीतों एवं संगीत का सहारा लेते थे। कामरूप जो असम राज्य में स्थित है, वहाँ पर वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाने का कार्य शंकरदेव ने किया था। एकेश्वरवाद उनके धर्म का मूल उद्देश्य था। वे विष्णु या उनके अवतार कृष्ण को अपना अभीष्ट मानते थे। उन्होंने एकशरण संप्रदाय की स्थापना की। वे कर्मकांड एवं मूर्ति पूजा दोनों के विरोधी थे। वे असम और चैतन्य के रूप में प्रसिद्ध थे। श्री वल्लभाचार्य सोमयाजी कुल के तेलुगु ब्राह्मण की श्री लक्ष्मण भट्ट के पुत्र थे।
लगता है कि ये रुका रखा गया था वीडियो। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया गया था, तो यह किया गया था अलवार संतों द्वारा। तो एक्सप्लेनेशन इसका है, भक्ति आंदोलन का उदय सर्वप्रथम द्रविड़ देश में हुआ तथा वहाँ से उसका प्रचार उत्तर भारत में किया गया। भागवत पुराण में कहा गया है कि भक्ति द्रविड़ देश में जन्मी कर्नाटक में विकसित हुई तथा कुछ काल तक महाराष्ट्र में रहने के बाद गुजरात में पहुंचकर जीर्ण हो गई। भक्ति आंदोलन का सूत्रपात दक्षिण में आठवीं सदी में महान दार्शनिक आदि शंकराचार्य के उदय के साथ हुआ था, जिन्होंने विशुद्ध अद्वैतवाद का प्रचार किया। भक्ति आंदोलन को दक्षिण और वैष्णव अलवर संतों और शैव नयनार संतों ने प्रसारित किया था। क्वेश्चन नंबर दो है, भक्ति संस्कृति का भार में पुनर्जन्म हुआ, तो यह ऑप्शन डी हो जाएगा पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तीन है, बुद्ध और मीराबाई के जीवन दर्शन में मुख्य साम्य था, तो यह है ऑप्शन सी, संसार दुखपूर्ण है। चार नंबर क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म, संप्रदाय या जाति न पूछे, यह कथन किसका है? तो यह रामानंद का था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी जी और थी तो उन्होंने तो उन्होंने अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्ययुगीन भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में सूफी संत निम्नलिखित में से किस तरह के आचरण का निर्वाह करते थे? तीन कथन है, ध्यान साधना और श्वास नियमन, दूसरा है एकांत में कठोर यौगिक व्यायाम, और तीसरा है श्रोताओं में आध्यात्मिक हर्षोन्माद उत्पन्न करने के लिए पवित्र गीतों का गायन। तो ऑप्शन डी हो जाएगा, तीनों सही है। दो हज़ार बारह क्वेश्चन है आईएएस का। मध्यकालीन भारत में सूफियों के उद्भव के से समाज में समरसता फैलाने में मदद मिली। ये सूफी ध्यान साधना और कठोर श्वास नियमन जैसी यौगिक क्रियाओं को किया करते थे। वे एकांत में कठोर यौगिक व्यायाम करते थे तथा समाज में एकता और सौहार्द फैलाने तथा श्रोताओं में आध्यात्मिक हर्षोन्माद उत्पन्न करने के लिए गीतों एवं संगीत का सहारा लेते थे। क्वेश्चन नंबर सात है, कामरूप में वैष्णव धर्म को लोकप्रिय बनाया, तो ऑप्शन डी है शंकर देव ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, वह सुप्रसिद्ध मध्यकालीन संत शंकर देव संबंधित थे, तो ऑप्शन बी हो जाएगा वैष्णव संप्रदाय से। और क्वेश्चन नंबर नौ है, असम एवं कूच बिहार में वैष्णव धर्म का प्रवर्तन किसने किया, तो ऑप्शन सी हो जाएगा शंकर देव। नेक्स्ट है, रामानुजाचार्य किससे संबंधित है, तो ये हो जाएंगे विशिष्टादेव से। <coughs> और शुद्ध अद्वैतावाद वाद का प्रतिपादन प्रतिपादन किया था, तो ये किया थे वल्लभाचार्य ने। नेक्स्ट है, महाप्रभु वल्लभाचार्य की जन्मस्थली कहाँ है, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा चंपारण में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है, तो ये है अद्वैतावाद रामानुज नहीं है, विशिष्टता हो जाएगा रामानुज है, और द्वैतावाद मध्वाचार्य सही है, अद्वैता द्वैतवाद वल्लभाचार्य भी नहीं है।
यहाँ आपको मिलान करना है वही उसी सेम चीज़ को। तो देखिए मिलान करते हैं। वल्लभाचार्य, वल्लभाचार्य आपके हो जाएंगे पुष्टि मार्ग से, रामानुजाचार्य तो ये हो जाएंगे विशिष्ट। देखिए राम विशिष्ट होते हैं तो विशिष्ट द्वैतवाद, और माध्याचार्य, माध्याचार्य हो जाएंगे आपके द्वैतवाद, और शंकर हो जाएंगे अद्वैतवाद। तो ये हो गया आपका दो तीन एक और चार, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए वो सेम क्वेश्चन है, रामानुज विशिष्टा, माध्याचार्य द्वैत, निम्बार्क हो जाएंगे द्वैतवाद और वल्लभाचार्य हो जाएगा शुद्ध द्वैतवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है बीजक संत दादू दयाल के उपदेशों का एक संकलन है, और दूसरा है पुष्टि मार्ग के दर्शन को मध्यावचार ने प्रतिपादित किया। तो ऑप्शन डी हो जाएगा न तो एक न ही दो। क्यों? क्योंकि बीजक संत कबीर के उपदेशों का संकलन है जो कबीर पंथी संप्रदाय के मानने वाले का पवित्र ग्रंथ है। पुष्टि मार्ग वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत आता है। पुष्टि मार्ग का दर्शन वल्लभाचार्य द्वारा प्रतिपादित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? तो ऑप्शन सी हो जाएगा रामानंद। तो उत्तर भारत में रामानंद भक्ति आंदोलन के प्रथम प्रवर्तक थे, जिनका जन्म बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रयाग यानी प्रयागराज के कान्यकुब्ज कुब्ज ब्राह्मण परिवार में हुआ था। प्रयाग तथा वाराणसी में उन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। ये सगुण ईश्वर में विश्वास करते थे। इन्होंने भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकार करते हुए राम सीता की उपासना का आदर्श समाज के सामने रखा। इन्होंने सर्वप्रथम अपने संदेश का प्रचार हिंदी भाषा में किया। रैदास का जन्म वाराणसी में, तुलसीदास का जन्म चित्रकूट राजापुर में तथा कुंभन दास का जन्म ब्रजभूमि मथुरा के आसपास हुआ था। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस संत का जन्म प्रयाग में हुआ था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा रामानंद का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कबीर शिष्य थे तो ये थे रामानंद के। बीस नंबर क्वेश्चन है, बीजक का रचयिता कौन है? तो कबीर थे। कबीर एवं धर्म धर्मदास के मध्य संवादों के संकलन का शीर्षक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा अमरपुल। मलूकदास एक संत कवि थे, तो ऑप्शन डी हो जाएगा कड़ा के। और क्वेश्चन नंबर तेईस हो जाएगा, संत घासीदास के पिता का पिताजी का क्या नाम था? तो ऑप्शन डी हो जाएगा महंगू। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा शंकराचार्य रामानुज चैतन्य। और क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित में भक्ति संतों का सही तैथिक कालानुक्रम बताइए। तो ये देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा कबीर हो जाएंगे, गुरु नानक हो जाएंगे, चैतन्य हो जाएंगे, मीराबाई हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कैसे? तो यहाँ पे समय देख सकते हैं। कबीर जो है कि तेरह सौ अट्ठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह थे, गुरु नानक जो कि सोलह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस तक, और चैतन्य चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ तैंतीस, और मीराबाई चौदह सौ अट्ठानवे से पंद्रह सौ छियालीस। <coughs> क्वेश्चन नंबर छब्बीस से भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं? तो यह है बारह। बारह के अगर इसमें नाम दिए तो पढ़ देते हैं। ठीक है, नाम दिए गए हैं। तो केदारनाथ है, विश्वनाथ जो काशी विश्वनाथ है, बनारस, वैद्यनाथ, महाकालेश्वर, ओंकारेश्वर, नागेश्वर, सोमनाथ, त्र्यंबकेश्वर, गिरेश्वर जो गुमेश्वर बोलते हैं, भीमाशंकर, मल्लिकार्जुन और रामेश्वरम। ठीक है, अगला है रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है, तो यह कहा जाता था वैष्णव। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गुरु नानक का जन्म स्थल था? तो ऑप्शन सी हो जाएगा ननक, ननकाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था? तो हो जाएगा option B Sikandar. Next question है कि ईश्वर केवल मनुष्य के सदगुरु को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता, आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस भक्ति संत के था? तो यह हो जाएंगे आपके नानक के थे। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, मीराबाई समकालीन थी, तो यह थी समका मीराबाई, इनका जन्म चौदह सौ अट्ठानवे में हुआ था और मेड़ता की मेड़ता के कुदकी नामक ग्राम में हुआ था। इनका विवाह उदयपुर के प्रसिद्ध शासक राणा संगा के ज्येष्ठ पुत्र युवराज भोजराज से हुआ था, किंतु विवाह के कुछ ही वर्षों पश्चात राजकुमार भोजराज का परलोकवास लोकवास हो गया। पति की मृत्यु के बाद उन्होंने अपना सूचा समूचा जीवन कृष्ण की भक्ति में अर्पित कर दिया। ये महाकवि तुलसीदास पंद्रह सौ बत्तीस से सोलह सौ तेईस ईस्वी, गुरु नानक चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी एवं चैतन्य महाप्रभु चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी के समकालीन थी, जबकि रामकृष्ण परमहंस अठारह सौ छत्तीस से अठारह सौ छियासी ईस्वी के इनके समकालीन नहीं थे। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीरा के पति का नाम था, तो ऑप्शन बी हो जाएगा राजकुमार भोजराज। नेक्स्ट है, राम राग गोविंद के रचनाकार रचनाकार हैं, तो ये हो जाएंगे मीराबाई। निम्नलिखित संतों को उनके कालानुक्रम नियोजित कीजिए। तो पहले तो ये थे नामदेव और फिर कबीर, फिर नानक और फिर मीराबाई। कबीर दास तेरह सौ अट्ठानवे से पंद्रह सौ अट्ठारह, नामदेव बारह सौ सत्तर से तेरह सौ पचास, मीराबाई का समय चौदह सौ अट्ठानवे से पंद्रह सौ छियालीस और गुरु नानक देव का समय चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस। किसमें से कौन इस्लाम से प्रभावित था? चैतन्य, मीराबाई, वल्लभाचार्य, नामदेव, तो नामदेव। निम्नलिखित भक्ति संतों पर विचार कीजिए, दादू दयाल, गुरु नानक और त्यागराज। इनमें से कौन उस समय उपदेश देता था देते थे जब लोधी वंश का पतन हुआ था, बाबर सत्तारूढ़ हुआ था? तो ये थे केवल गुरु नानक।
मिलान करने वाला क्वेश्चन है भक्ति संत, भक्ति संत और व्यवसाय। तो नामदेव हो जाएँगे आपके दर्जी और कबीर हो जाएँगे जुलाहा, रविदास तो ये मोची और सेना नाई। तो देख सकते हैं इस नंबर ऑप्शन नंबर बी है। नामदेव दर्जी, कबीर जुलाहा और रविदास मोची और सेना नाई। चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय के स, किस संप्रदाय के संबंध थे? तो यह थे वैष्णव। चैतन्य वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत कृष्ण भक्ति से संबंधित थे। चैतन्य के बचपन का नाम निमाई था। चैतन्य ने कृष्ण को अपना आराध्य बनाया तथा उन्हीं की भक्ति का प्रचार किया। बहुत दिनों तक उन्होंने वृंदावन में भी निवास किया। नदियां आकर उन्होंने कीर्तन जुलूसों का आयोजन भी किया। वे गलियों में घूम घूम कर कृष्ण लीलाओं का कीर्तन किया करते थे। तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो यह थे अकबर तथा जहांगीर के। क्वेश्चन नंबर चालीस है, रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता थे? तो ऑप्शन ए हो जाएगा तुलसीदास। और निम्नलिखित में से कौन सी संत रचना संत तुलसीदास की नहीं है? गीतावली, कवितावली, कवितावली, साहित्य रत्न और विनय पत्रिका। तो साहित्य रत्न नहीं है। विनय पत्रिका के रचयिता तुलसीदास। कौन सा सुमेलित नहीं है? ध्रुवदास ये भगत नामावली और नाभादास ये हो जाएगा भक्तमाला, उस्मान हो जाएगा चित्रावली और रसखान रसिका रसिक प्रिया का नहीं है। रसिक प्रिया आचार्य केशव दास की रचना है। निम्नलिखित में से कौन बरकरी संप्रदाय का संत था? तो ये हो जाएगा नामदेव। बरकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ अवस्थित है तो ये हो जाएगी पंढरपुर में। और क्वेश्चन नंबर छियालीस है, भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो ऑप्शन सी हो जाएगा जहांगीर। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक नहीं था? तो ये होगा नागार्जुन। बाकी तुकाराम, वल्लभाचार्य, त्यागराज थे। अब देखिए यहाँ पे कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। कथन है, मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया और फिर क्योंकि आरंभिक चिश्ती सूफी संत संगीत सभाओं जिन्हें समा कहा जाता था के शौकीन थे। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, कथन और कारण दोनों सही है, सही व्याख्या नहीं कर रहा लेकिन। मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया। इन संस्कृत की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद शासकों की रुचि के कारण संभव था। महमूद गजनवी अनेक पुस्तकों को अपने साथ गजनी ले गया था। फिरोज तुगलक एवं सिकंदर लोदी ने विशेष रूप से संस्कृत में लिखी विभिन्न विधाओं की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करवाया। बाद में मुगल बादशाहों ने भी संस्कृत में लिखी विभिन्न विधाओं की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करवाया। अतः स्पष्ट है कि कथन सत्य है। समा संगीत गोष्ठी होती थी। चिश्ती संत संगीत के समर्थक थे तथा संगीत को ईश्वर तक पहुँचान पहुँचने का माध्यम मानते थे। स्पष्ट है कि कथन एवं कारण दोनों सही है, लेकिन सही व्याख्या नहीं कर रहा है। क्वेश्चन नंबर उनचास से भारत में चिश्तियाँ सूफी मत को स्थापित किया तो ऑप्शन बी हो जाएगा ख्वाजा मोइनुद्दीन ने।
क्वेश्चन नंबर पचास है, भारत में चिश्तिया संप्रदाय का प्रथम सूफी संत था, ऑप्शन ए हो जाएगा शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। नेक्स्ट है, निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन एक सर्वप्रथम अजमेर में बस गए थे? तो ऑप्शन ए हो जाएगा शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सूफीवाद की चिश्तियाँ शाखा का संपादक था, संस्थापक था? तो ऑप्शन सी हो जाएगा ख्वाजा अबू अबू अब्दाल। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? तो ऑप्शन डी हो जाएगा ख्वाजा उस्मान हारूनी के। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती शिष्य थे तो ऑप्शन ख्वाजा उस्मान हारूनी के, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नज़र यानी भेंट भेजने वाले प्रथम मराठा सरदार कौन थे? तो ऑप्शन बी हो जाएगा राजा राजा साहू शिवाजी जी के पौत्र थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, शेख निजामुद्दीन औलिया शिष्य थे तो ये थे बाबा फरीद के। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह स्थित है तो यह है दिल्ली में, ऑप्शन सी। कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। कथन है, भारत में सूफियों के चिश्ती धर्म संघ का प्रवर्तक और सर्वप्रमुख व्यक्ति ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है, क्योंकि चिश्ती धर्म संघ ने अपना नाम अजमेर में स्थित ग्राम चिश्त से लिया है। तो ये हो जाएगा, ये सही है लेकिन आर गलत है। चिश्ती संप्रदाय की स्थापना अबू इसहाक समी चिश्ती ने की थी। वे अली की न्यू नवी पीढ़ी में थे। बाद में वे सीरिया से सीरिया से प्रवासित होकर अफगानिस्तान में स्थित चिश्त यानी चिश्ती शरीफ में जाकर बस गए थे, इसलिए वे चिश्ती कहलाए। परंतु भारतवर्ष में चिश्ती विचारधारा का प्रचार सर्वप्रथम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, जिस सूफी संत की मान्यता थी कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है, वह है, तो वह हो जाएगा मोइनुद्दीन चिश्ती, ऑप्शन ए। सिक्सटी है, निम्न में से कौन चिश्ती सिलसिले से संबंध नहीं है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा शेख अब्दुल जिलानी। सिक्सटी वन है, निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा गया है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा अमीर हसन। सिक्सटी टू है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। सिक्सटी थ्री है, कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था? तो ऑप्शन डी हो जाएगा शेख निजामुद्दीन औलिया। चौसठ नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सी सूफी संत महबूब ए इलाही के नाम से जाने जाते हैं? तो ऑप्शन बी हो जाएगा शेख निजामुद्दीन औलिया। सिक्सटी फाइव है, शेख फरीद का सर्वाधिक ख्याति लब्ध शिष्य जिसने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था, कौन था वो? तो ये निजामुद्दीन औलिया, ऑप्शन ए हो जाएगा। छाछठ है, निम्न में <coughs> निम्न में से किस सूफी संत के विचारों को सिखों के धर्म ग्रंथ आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा फरीदुद्दीन गंज ए शकर।
नेक्स्ट है, प्रसिद्ध संत सलीम चिश्ती रहते थे, तो यह रहते थे फतेहपुर सीकरी में। चिश्ती शाखा के अंतिम सूफियों में शेख सलीम चिश्ती का नाम विशेष उल्लेखनीय है। इनके पिता का नाम शेख बहाउद्दीन था। ये बहुत दिनों तक अरब में रहे और वहाँ उन्हें शेख उल हिंद की उपाधि से विभूषित विभूषित किया गया। तत्पश्चात वे भारत लौटे लौट आए और आगरा से लगभग सैंतीस किलोमीटर दूरी पर स्थित सीकरी नामक स्थान पर रहने लगे, जिसे अकबर ने अपने प्रसिद्ध नगर फतेहपुर सीकरी का रूप प्रदान किया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस, किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? तो यह ऑप्शन डी है, शेख सलीम चिश्ती। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसी, किस चिश्ती संत को चिराग ए दिल्ली कहा जाता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा नसीरुद्दीन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं बताना, इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है, गलत कौन सा है? तो पहला है शेख मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर सही है, शेख बहारुद्दीन गरीब दौलताबाद सही है, शेख मोहम्मद हुसैनी ये गुलबर्गा ये सही है, ने लास्ट है शेख निजामुद्दीन औलिया मुल्तान, तो ये गलत है। शेख निजाम निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय के सूफी संत थे, इन्हें महबूब इलाही कहा जाता था, इनका जन्म बदायूं में हुआ था। <coughs> मिलान वाला क्वेश्चन यह है, तो इसको मिलाते हैं। से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, तो ये हो जाएंगे आपके चिश्तियाँ से, और शेख अहमद सर हिंदी तो ये हो जाएंगे नक्शबंदियाँ, और दादा सिको तो दा, नहीं दारा शिकोह है, दारा शिकोह हो जाएगा कादिरिया, और शेख मोइनुद्दीन शहाबुद्दीन ये हो जाएगा सुहरावर्दिया, ऑप्शन सी। अगला है, भारतीय इतिहास में सूफीवाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है शेख शेख अहमद सर हिंदी इब्राहिम लोदी का समकालीन था। दूसरा है शेख नसीरुद्दीन चिराग ए दिल्ली शेख निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। तो ये और तीन कथन, तीसरा कथन है औरंगजेब शेख सलीम चिश्ती का चिश्ती का समकालीन था। और चौथा है भारत में सूफियों की कादिरी पद्धति सबसे पहले शेख निजामुद्दीन तो नियामतुल्ला और मखदूम मुहम्मद जिलानी द्वारा लागू की गई। तो ऑप्शन डी हो जाएगा दो और चार सही है। देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन इसका। शेख अहमद सर हिंदी जो मुजहिद अलिफसानी के नाम से प्रसिद्ध थे, नक्शबंदी सिलसिला के प्रसिद्ध संत थे। वे अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। उन्होंने ईश्वर के साथ एकत्व यानी वहदत उल वजूद वजूद के रहस्यवादी दर्शन के स्थान पर प्रत्यक्षवादी दर्शन वहदत उल शुहूद का प्रतिपादन किया। शेख नसीरुद्दीन चिराग ए दिल्ली ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के मुख्य शिष्यों में से एक थे। इन्होंने अपने पी, पीर यानी गुरु के उपदेशों का प्रचार किया, किंतु ये उतने उदार प्रवृत्ति के नहीं हो सके। अकबर शेख सलीम चिश्ती का नाम समकालीन था। कादिरी शाखा के सर्वप्रथक सर्वप्रथम संस्थापक बगदाद के शेख मोहिउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी थे।
जिनका गणना इस्लाम के महान संतों में की जाती है। भारत में सर्वप्रथम इस शाखा का प्रचार शाह नियामतुल्लाह और मखदूम जिलानी ने किया। मखदूम जिलानी ने उच्च को अपना शिक्षा केंद्र बनाया। कथन दो और चार सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हठ योग संदर्भ निम्नलिखित में से कौन सा सही है? हठ योग नाथ पंथियों द्वारा अपनाया गया था और दूसरा है हठ योग क्रिया को सूफी संतों ने भी अपनाया था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा, दोनों सही है। एक क्राइस्ट का जन्म स्थान, तो यह हुआ था बेथलेहम में। और ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना है, तो ये हो जाएगा इस दिन ईसा पुनर्जीवित हुए थे। <coughs> नेक्स्ट है, कौन सा ईसाई संत पशु पक्षियों से प्रेम के लिए विख्यात है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा असीसी के संत फ्रांसिस। असीसी संत के फ्रांसिस ऐसे ईसाई संत है जो पशु पक्षियों से प्रेम के लिए विख्यात विख्यात हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईसाइयों का गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था। तो चलिए अब ये मुगल, अब ये खत्म हो गया और शुरू यहाँ पर होता है मुगल वंश। तो हम लोग इसको नेक्स्ट वीडियो में किया जाएगा, ठीक है। इसको पढ़िए दो तीन बार, दोहराइए इसको, देखिए इसको पढ़ने से समझ में आएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इसको पढ़ते रहिए और उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे मुगल वंश। मुगल वंश भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। इसको बाबर आएँगे, हुमायूं आएँगे, फिर अकबर आएगा, अकबर के बाद जहांगीर आएगा, शाहजहाँ आएगा, उसके बाद औरंगजेब आएगा। तो इसको लगातार हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ते चलेंगे। चलिए हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.